हमारे मेन क्यारेक्टर के एक्सिडेंट हो जाने के पाथ उसे लगता है शायद उसकी गल्फिर्ण उस पर चीट कर रही है और उसे पानी के लिए उसके पानी के लिए कुछ भी कर सकता है अगर आपका वीडियो सकता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब बिना किसी दरी के एक्सिडेंशन स्टार्ट करते है और हम अमारे मेन क्यारेक्टर एंजल को उसके पार्टनर रिकार्डों के साथ देख सकते है यह दोना एक पारमेडिक है जहाँ प पहुचकर उनके विक्टिम को हस्पिटन ले जाने के लिए हेल्प करते हैं यह काम करते वक्त एंजल का एक सिक्रेट है जिन भी लोगों क्यों हेल्प करता है अगर उनकी कुई वैल्यूबल चीज नीचे पड़ी होगी तो खुद के लिए रख लेता है आज रात भी उसने पशेज होता है वो किसी से भी बात करें यह बात उसे जादा अच्छी नहीं लगती एक दिन एक बुड़ी औरत की टेथ होगी तो वहां से भी एंजल उसकी चीज़े चुरा लेता है इसमें एक वैल्यूबल वाच थी और एक वेडिंग रिंग थी वेडिंग रिंग उसने वाणे को देने के लिए अपने पास रख ली और इस वाच को एक गैंगस्टर को सेल कर देता है इस गैंगस्टर का मूवी में आगे रोल प्लेई होगा एक दिन जब एंजल घर पर आया है तो वाणे को किसी का मैसेज参 आ रहा था एंजल कहता है किसी reply दे दो वाने कहती कि मैं पाद में दे दूँगी तो एंजल को लगा कि शायद वाने का कहाओ पर अफेर चल रहा है वाने को लग रहा था कि एंजल में शायद कुछ प्रॉलम है इसी वज़े से वो pregnant हो नहीं पारे उसे होस्पिटल में जाकर चेक अप करवाने के लिए कहती है एंजल भी बहुत ही confident था कि उसमें कोई भी प्रॉलम नहीं है तो जाकर होस्पिटल में चेक करवा कर आता है वहापर उसे पता चला कि उसका sperm count बहुत ही कम है और इसी वज़े से वो फादर बन नहीं सकता वाने में कोई भी प्रॉलम नहीं था घर बनाने के बाद ये बाद वो वाने को नहीं बताता उसे कहता है हमें सिर्फ ट्राइक करते रहना चाहिए आज राद भी वाने के साथ intimate होना चाहता था पर वाने को जरा study करना था तो इसी वज़े से वो लाइबरी जा रही थी शक में आकर एंजल ने वाने का फोन चेक किया तो एक लड़की का उसे message आया हुआ था ये लड़का जरा handsome था तो इस वज़े से वो जेलस हो जाता है नेकसिन में हम देखते है कि एंजल रिकार्डो के साथ अपने जॉब पर था वाव और वो एक आत्मी को सेव करते है और जल्दी से जब होस्पिटल में लेकर जा रहे थे तो अचानक से उनका accident हो जाता है इस accident में रिकार्डो तो बच गया था उसे कुछ भी नहीं हुआ पर एंजल के पेर पर बहुत बड़ी चोट आई थी इस वज़े से उसके legs paralyzed हो जाते है और वो चल फिर नहीं सकता तो इस वज़े से बहुत जादा disturb हो गया था वाने उसे support कर दिया वेचर उसके बाहों में रोता है हर चीज को लेकर उसे help करती थी खाना पीना हर जगा पर लेकर जाना एक रात फिर से वाने अपने classmate के साथ library में जा रही थी तो एंजल उसे बुच्छता है तुम इतनी अच्छी तरीके से तैयर होकर library जा रही हो क्या तुमारी और उसके बीच में कुछ चल रहा है वाने ने इस बात को ignore कर दिया और वहां से चली गे एंजल का इस तरीके से उस पर शक करना यह उसे अच्छा नहीं लगता अगली दिन एंजल ने कुछ research की वो चाहता था कि हमेशा वाने का अता बता उसे मालूम हो वो phone पर किसे बात करती है कहा पर जाती है यह सब कुछ उसे पता चल सक्या इंडरनेट पर उसे एक एप के बारे में पता चला यह एप उसे वाने के mobile पर और अपने laptop में इंस्टाल करना था इसे वाने की location वो किसे बात करती है किसे चैट करती है कैमेरा यह सब उसे access हो सकता था एंजल आज कल थेरभी विगरा लेकर अपने legs को strong करने की कुशिश कर रहा था एक दिन एंजल से मिलने के लिए उसका partner रिकार्डो आता है रिकार्डो ने उसे sorry का एंजल ने का तुम्हें sorry होना भी चाहिए तुम्हारी वज़े से मेरी ये सारी हालत हुई है और तुम सही सलामत हो ये सब सुनकर रिकार्डो को भुरा लगा वाने एंजल से यह दिया इसमें उसकी कोई भी गलती नहीं थी तो मैं इस तरीके से उसे treat नहीं करना चाहिए था एंजल को वाने के मोबाइल में एब इंस्टॉल करने के लिए टाइम मिल सके है तो उसे रहता है कि नीचे जाकर मेरे लिए प्लीज आइस्क्रीम लेकर आओ वाने इस बात को मान लेती है और जब वो नीचे गे तो एंजल ने अपना एब उसमें इंस्टॉल कर दिया अगली दिन अपने नेबर से उसने इसके बारे में बात किये नेबर ने कहा कि मेरी वाइब बहुत ही जादा बीमार है तो रात में उससे देखने के लिए मुझे जाना पड़ता है डॉग घर पर अकेला होता है इसी वज़े से वो बाग करता है थोड़े दिनों के लिए उसने एंजल को एड़ेस करने के लिए कह दिया एंजल के लिए ये विदाउट लेक्स लाइफस्टाइल बहुत ही अलग थी उसकी तेरपी में उसे जो नर्स हेल्प कर रही थी उसका नाम था सैंड्रा सैंड्रा हमेशा एंजल से जादा एक्जरसाइज करवाने का ट्राइ कर दिया एंजल ने आज उसे कहा कि इससे जादा अब में एक्जरसाइज नहीं कर सकता वो बहुत जादा थक चुका था पर सैंड्रा ने उसकी वेल चेर एक दूर के कोरे में रख दिये एंजल से कहा कि जा और उसके बैट जाओ एंजल बैटते वाद सैंड्रा के करीब आ जाता है उसने उसे बहुत ही अनकमफ़रेबल फील कराया था एंजल हमारा इस तरीके से कारेक्टर है कि अगर उसके साथ कुछ गलस होता है तो उसका बदला वालेगा किसी को भी जाने न पाएंगे यह बात एंजल को अच्छे नहीं लगती है वो गयता है कि फिर हम दोनों जी कैसे पाएंगे मैं पैरलाइस्ट हूँ इस वज़े से मेरा अलॉंस बहुत ही कम आता है वाने को इस बात के लिए स्टिकली मना कर देता है रात में एंजल को अपने पैर में बहुत ही वेट कर रहा था उसे बहुत डाटता है कहता है कि तुमने मुझे रात भर पैन में रखा वाने को लगा था कि उसने एक्स्ट्रा मेडिसिन लाई हुई थी पर वो भूल चुकी थी उसे बहुत बुरा लगता है और जल्दी से एंजल के लिए मेडिसिन लेने के लिए चली डेथ हो जाएगी डॉक का ओनर डॉक को जब पाक में लेकर गया तो उसका पीछा एंजल ने किया दूर से सीटी मार कर वो डॉक को अपने पास बुला लेता है और इस मीट के पीस को उसने उसे खिला दिया किसी ने भी एंजल को एक करते हुए नहीं देखा था वाने जब अपने फ्रेंड से कहा कि मैंने कभी भी एंजल को लाइक नहीं किया था यह बात सुनकर एंजल को बुरा लगा वो डिसाइड करता है कि अपनी रिलेशनशिप में एफर्स डालेगा आज रात उसने वाने के लिए कोक किया उसके साथ एक रोमेंडिक सा डिनरो करना चाहता उसने उसके लिए ड्रेस भी लाई थी जो वाने को पहनने के लिए कहता है यह सब देखकर वाने सप्राइस थी एंजल ने वाने से कहा जो इंटरंशिप तुम करना चाहती थी यह तुम एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए अब आज से सब कुछ बदल जाएगा मैं हमारी को और एक वो चांस देगी आज रात जब एंजल शावर लेता है तो वाने अपने मोबाइल पर किसी से बात कह रही थे पर जब यह मैसेज आता तो एंजल के लैप्टॉप पर नोटिफिकिशन आती है इसका आवाज वाने ने सुन लिया वो इसे चेक करने के लिए तो अपने साथ लेकर गई थी एंजल ने उसे जो ट्रेस दिया था सिर्फ वही पड़ा हुआ था इसके बाद हम देखते हैं डारेक्ली टू-3 मन्स गुजर चुके हैं एंजल अब अकेला था खुद का ख्याल खुदी उसे रखना पड़ता था एक दिन ग्रोसरी शौब में उ उससे भी अच्छी तरीके से बात नहीं करता उसने अपनी थेरेपी कंटिन्यू की थी उसका मॉरल अब भी स्ट्रॉंग था कोई भी उसे पैरलाइजड आदमी की तरह ट्रीट करें यह बाद उसे अच्छी नहीं लगती थी एक दिन उसने वाने का पीछा किया तो वो ने वाला था इस बात से एंजल बहुत जादा गुसा हो जाता है उसे लगता है रिकार्डों ने जान बुछ कर वो एक्सिडेंट करवाय हुआ था उसने रिवेंज लेने की सोच ली थी वो फिर अपने फ्रेंड की मदद लेकर एक होस्पिटल में गया वहाँ पर इल्लीग टाइम में सिर्फ तुमें देखना चाता था कुटबाय कहना चाता था वाने को भी उस पर तरस आ जाता है उसके साथ चलने लगके एंजल ने कहा कि तुम्हारा कुछ सामन घर बर पड़ा हुआ है अगर तुम चाहो अभी आकर उसे लेकर जा सकती हो वाने इस बात के लिए मानके उसने घर में आकर देखा तो एंजल का इस तरीके से रहना उसे अच्छा नहीं लगता कर पूरी तरीके से मैस था एंजल ने कहा कि तुमारी चीज़े बेड़ूम में रखी ह्यां वाने जब बेड़ूम जोंड रही थी तो एंजल ने कहा कि बेड की नीचे वाने का ध्यान नहीं था तो एंजल ने मॉर्फेन का इंजेक्शन उसे इंजेक्ट कर दिया इस वज़े से व बेहोश होगी अब एंजल उसके हाथ पेर बांद देता है उसके मूँपर भी उसने पट्टी लगाई हुई थी वाने की चीज़े कोई भी सुनना पाए इस वज़े से एं एंजल पानी में फेड देता है वाने को जब होश आए तो एंजल कहता है मुझे तुम्हारे और रिकार्डो के बारे में पता है वाने ने कहा कि प्लीज मुझे यहां से जाने तो वह चिलाने लग चैंचल फिर से उसके मूब बा पट्टी बाढ़ेता है अगली दिन एंज जोर था कि किसी लड़की की आवाज आ रही थी एंजल उसे कहता है कल मैंने सेक्स वरकर को घर पर बुला हुआ था इसी वज़े से उसकी आवाज तुम्हें आ रही होगी नेबर इस बात को मान गया और यहां से हो चला जाता है अपनी थेरे भी लेते हुए एंजल आज का फ्रेंड नहीं है तुम्हें जल्दी ट्राय करना चाहिए वरना तुम्हें बेबी नहीं होगा सैंड्रा अल्मोस्ट एंजल का मजा क्ले रही थी तो इसी वज़े से हर्ड करने के लिए इस सब चीज़े उसे बता दी वो जब घर पर आया तो रिकार्ड उसके बिल्डिं ने पर रिकार्डो का शहर के एंजल परी था उसे इनौर करकर वहां से चला गया उपर आकर एंजल ने वाने से कहा कि तुम्हें शाओ और वेगरा लेना चाहिए वाने उटने की कोशिश कर दिया पर उसके लेक्स पैरलाइस्ट हो चुके थे एंजल ने उसे दवाई देकर उसके लेक्स को पैरलाइस्ट कर दिया था इस बात से वह बहुत ही ज़्यादा डिस्टब हो गई वो तडबने लग गई और यहां से बाहर जाने की कोशिश कर दिया एंजल इस बात को एंजॉय करता है वाने को पैन में देखना यही उसका बदला था एक रात वो वाने के स ज़्यादा नोटल एंजल की सर में डाल देती है वो हेल्प के लिए बहुत चिलाई वहां से निकलने की कोशिश कर रही थी एंजल ने उसे पकड़ लिया उसे फिर से बेहोष कर देता है वाने की चीके सुनकर उसका नेबर डोर पर आ गया एंजल ने डोर खोला तो उसके स चीजे चुराता था तो एक गैंग्स्टर को सेल करता था तो उसी गैंग्स्टर को उसने कॉल कर दिया कुछ पैसे वो उसे दे देता है और नेबर की बॉड़ी गैंग्स्टर लेकर चला गया उसने फिर से वाने को कंट्रोल में कर लिया था आज रात एंजल ने वाने के पॉ रिकार्डो को मार दिया अब लोगों को लगेगा कि रिकार्डो ने खुद खुद खुशी कर ली अगली जुबा एंजल से मिलने के लिए पुलीस आया रिकार्डो ने पहले ही पुलीस को कॉल किया हुआ था वह ने अचनक से गायब हो गई ये बाद उसे बहुत ही अजीव लगी थी वो पुलीस को समझाने की कोशिश करता है कि वो प्रेइगनन्ट थी और हम दोनों बहुत ही जादा खुश थे हैं वो इस तरह के से गायब कैसे हो सकती है रिगार्डो की डेड़ बाड़ी मिलने के पाद इन्वेस्टिकेशन करते हुए पुलीस यहाँ पर आय हु पुलीस के जाने के बाद वाने को होश आया एंजल उसके लिए एक हेल्दी ब्रेकफास्ट बनाता है कहता है कि बेबी के लिए अच्छा खाना उसे मिलना चाहिए डेड ओल्ड हुमन से एंजल ने जो रिंग चुराई थी यही रिंग उसने वाने को दी और पूछा क्या त देती है उसने कहा कि मुझे बातरूम में लेकर चलो वाने की पेर पैरलाइस थे तो एंजल को लगा कि यह जादा कुछ करनी पाएगी बातरूम में जाने की बाद उसने एंजल को डोर बन करने के लिए कहा वहाँ पर नेल गडर की बीच में जो नाइफ होती है यह वाने को मिल गए बड़ी चाला के से उसने इसे छुपा लिया वाने की तबियत ज़रा खराब थी तो उसके लिए मेडिसिन लेने के लिए रात में एंजल घर से बहार निकलता है मोके का फाइदा उठा कर वाने ने चाकू निकाल लिया उसे अपने आपको फ्री कर दिया एंजल ने डोर को बहार से लॉक किया था तो उस चाकू से उस डोर को उसने तोड़ दिया वो स्टगल करते करते लिफ्ट तक आए पर एंजल घर में कुछ भूल गया था तो वो फिर से वापस आता है उसने वाने को देख लिया उसको पीछा करने लग गया वाने डर का स्टेर से नीचे गिर दिया तो एंजल भी उसके पीछे बेचा रहा था उसे पकड़ लेता है तो वाने ने बहुत स्ट्रगल किया फाइनली अपना चाकू लेकर वो एंजल बर वार कर दिया इस वाइट में एंजल ने अपना कंट्रोल लूज किया और वो नीचे गिर रहा था वो अगर मरेगा तो वाने को भी साथ लिकर जाएगा इसी वज़े से उसे पकड़ लेता है वाने ने चाकू लेकर उसके हाथ पर वाने आई वाने के पेड़ में एक हेल्दी बेबी भी था एंजल ने उसको इतनी तकलीफ दी थी फिर भी वो सेफ थी फाइनल यू एंजल से कहती है कि अब मैं तुम्हारा ख्याल रहूंगी इसका मतलब है हर दिन वो से बदला लेगी हर दिन उसे तड़ पाएगी वो से बेल नोटिवेशन आइकों नोने मत भूलेगा हम फिर से में लेंगे और एक नमुग के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया